हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। wwe और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखें बिना स्किप किए। WWE Raw पाँच चौंकाने वाली चीज़ें जो इस हफ्ते रॉ में देखने को मिल सकती हैं। WWE Raw का इस हफ्ते WrestleMania उनतालीस से पहले आखिरी एपिसोड देखने को मिलने वाला है। यही कारण है कि ऐसा लग रहा है कि रॉ के इस एपिसोड के दौरान कुछ धमाकेदार चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। बता दें, WWE ने पहले ही रेड ब्रांड के इस शो के लिए कुछ बड़े मैचों और सेगमेंटों का ऐलान कर दिया है। कई बड़े wwe superstar भी इस शो का हिस्सा बनने वाले हैं। यही कारण है कि ऐसा लग रहा है कि रॉ के इस एपिसोड के दौरान काफ़ी बवाल होने वाला है। इस आर्टिकल में हम ऐसी पांच चौंकाने वाली चीज़ों का जिक्र करने वाले हैं जो कि इस हफ्ते WWE Raw के एपिसोड के दौरान देखने को मिल सकती हैं। नंबर पाँच, WWE Raw में आठ मैन टैग टीम मैच का ब्रॉल के जरिए अंत हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, WWE Raw में इस हफ्ते स्ट्रीट प्रॉफिट्स और ब्रॉन स्ट्रोमैन एंड रिकोशे eight man tag team match में वाइकिंग रेडर्स और अल्फा अकादमी का सामना करने वाले हैं। बता दें, ये सभी टीमें men's WrestleMania showcase fatal four way tag team match में एक दूसरे के दुश्मन के रूप में उतरने वाली हैं। देखा जाए तो WWE बड़े मैच से पहले इन चारों में से किसी भी टीम को शायद ही कमजोर दिखाना चाहेगी। यही कारण है कि इस बात की संभावना काफ़ी कम है कि रॉ में होने जा रहे eight man tag team match का क्लीन अंत होगा। संभव है कि एक शानदार मैच के बाद अंत में टीमों के बीच किसी चीज़ को लेकर झड़प हो सकती है। इसके बाद सभी टीमें एक दूसरे पर हमला करते हुए मैच को डीक्यू के जरिए अंत कर सकती हैं। नंबर चार, WWE Raw में कार्मेला एंड चेल्सी ग्रीन को women's WrestleMania showcase fatal four way tag team match में शामिल किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, women's WrestleMania showcase fatal four way tag team match के लिए अभी तक तीन टीमों के नामों का खुलासा हो चुका है। बता दें, Liv Morgan and Raquel Rodriguez, Natalya and Shotzi और रोंडी, रोंडा राउजी एंड सेना वेजलर इस मैच में जगह बना चुकी हैं। अब इस मैच में केवल एक टीम को शामिल किया जाना बाकी है। ऐसा लग रहा है कि आखिरी टीम का इस हफ्ते रॉ में खुलासा हो सकता है। बता दें, कार्मेला एंड चेल्सी ग्रीन ने कुछ समय पहले रेड ब्रांड में टीम बना ली थी और ये team women's WrestleMania showcase match को एंटरटेनिंग बनाने में मदद कर रही, कर सकती है। यही कारण है कि ऐसा लग रहा है कि WWE इस हफ्ते रॉ में कार्मेला एंड चेल्सी ग्रीन को WrestleMania उनतालीस में होने जा रहे fatal four way tag team match में शामिल कर सकती है। नंबर तीन, WWE Raw में जॉन सीना पर ऑस्टिन थ्योरी द्वारा हमला हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, जॉन सीना ने कुछ हफ्ते रॉ में वापसी करके WrestleMania उनतालीस में यूएसए चैंपियन ऑस्टिन थ्योरी के खिलाफ मैच में जगह बनाई थी। बता दें, इसी मैच के जरिए WrestleMania उनतालीस के पहले दिन के शो की शुरुआत होने वाली है। ऐसा लग रहा है कि जॉन सीना अपने मैच को आखिरी बार हाइप करने के लिए इस हफ्ते रॉ में नजर आने वाले हैं। याद दिला दें, रॉ में वापसी के बाद जॉन सीना ने अपने सेगमेंट के दौरान ऑस्टिन थ्योरी का मजाक उड़ाया था। यही कारण है कि संभव है कि इस हफ्ते जॉन सीना की वापसी के बाद ऑस्टिन थ्योरी उन पर हमला करते हुए चौंका सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो ये देखना रोचक होगा कि सीना खुद को इस हमले से बचा पाते हैं या नहीं। नंबर दो, WWE Raw में brock लेसनर एक बार फिर भारी पड़ सकते हैं ओमोस पर। जी हाँ दोस्तों, WWE Raw में इस हफ्ते ब्रॉक और ओमोस का वेट इन सेगमेंट देखने को मिलने वाला है। इस सेगमेंट के दौरान बड़े मैच से पहले इन दोनों सुपरस्टारों का वजन मापा जाएगा। बता दें, ओमोस का वजन एक सौ तिरासी किलो जबकि ब्रॉन लेस, brock Lesnar का वजन 130 किलो है। यही कारण है कि इस सेगमेंट के दौरान ओमोस का पलड़ा भारी रहने वाला है। याद दिला दें, कुछ हफ्ते रॉ में हुए face face of the foreign Omos ने ब्रॉक लेसनर पर हमला करके उन्हें रिंग के बाहर भेज दिया था। ऐसा लग रहा है कि इस हफ्ते रेड ब्रांड में ओमोस को एक बार फिर ब्रॉक लेसनर के मुकाबले ज़्यादा ताकतवर दिखाकर हाइप क्रिएट करने की कोशिश की जा सकती है। नंबर एक W W superstar Cody Rhodes Raw में सोलो सिकोआ को हरा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, WWE Raw में इस हफ्ते कोडी रोड्स का सिंगल्स मैच में सोलो सिकोआ से सामना होने जा रहा है। बता दें, WWE टीवी पर यह पहली बार है जब इन दोनों सुपरस्टारों के बीच सिंगल्स मैच होगा। कोडी रोड्स और सोलो सिकोआ दोनों को ही अपने मौजूदा रन के दौरान अभी तक पिन या सबमिशन के जरिए हार नहीं मिली है। फिलहाल ये दोनों ही सुपरस्टार हारना डिजर्व नहीं करते हैं। हालांकि कोडी रोड्स का रेसलमेनिया उनतालीस में Roman Reigns के खिलाफ मैच होना है। संभव है कि wwe इस बड़े मैच में से पहले कोडी रोड्स को ताकतवर दिखाने के लिए इस हफ्ते रॉ में सोलो सिकोआ को हराने के लिए बुक करते हुए चौंका सकता है। जी हाँ दोस्तों, wwe और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV india को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।